हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है प्रदीप कुमार, आप देख रहे हैं Welcomelife channel. तो दोस्तों आपका अपने YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। तो चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना कि आपकी वीडियो कैसी लगी और अगली वीडियो आप कैसी चाहते हैं। जो भी आपकी information है वो हम तक जरूर पहुंचाए, क्योंकि आप जब तक कोई कमेंट नहीं करते हो मुझे नहीं पता चलता कि व्यूअर्स को वीडियो अच्छी लगी है या फिर वो क्या कहना चाहते हैं, क्या अगली उनकी information है। तो वीडियो का एंड तक देखते रहिए। आज हम टॉपिक पे बात करें कि अगर गाड़ी के अंदर बैटरी होती है, जो छोटी गाड़ी हो या बड़ी गाड़ी हो, बैटरी तो साइज अलग होता है लेकिन काम तो एक ही होता है। तो फिलहाल हम बात करते हैं ट्रक गाड़ी बैटरी के बारे में कि अगर जो गाड़ी है, ट्रक गाड़ी है, उसकी battery down हो जाए तो फिर गाड़ी को स्टार्ट कैसे करें। आप अगर ड्राइवर है तो आपको पता होगा, लेकिन जो नए होते हैं उनके सामने बहुत बार ये प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि अगर गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, आपकी बाइक ही मान लो स्टार्ट नहीं होती तो बहुत बड़ी मुसीबत हो जाती है। हमको बहुत दूर तक पैदल चलना पड़ता है, लेकिन बड़ी गाड़ी को तो वहीं खड़ा करके हमें वहीं सोना पड़ेगा। रात भी खराब हो सकती है, हमारा दिन भी खराब हो सकता है। जब मैकेनिक आएगा जब भी स्टार्ट होगी। तो आपको कुछ ऐसे फॉर्मूला मैं बताऊंगा जिनसे आप अपनी गाड़ी को स्टार्ट कर सकते हैं। देखिए, अगर गाड़ी के अंदर थोड़ा बहुत करंट है तो गाड़ी को स्टार्ट करने का सबसे नंबर 1 ट्रिक है कि गाड़ी को दूसरे गियर में लगाइए और अपने आसपास जितने लोग हैं 10-5 आदमी, थोड़ा सा धक्का उसको दीजिए, धक्का दिवाइए उसको 10 की स्पीड तक, 10-15 की स्पीड तक जब गाड़ी चलती है थोड़ी सी, तो आपको स्टार्ट कैसे करनी है वो मैं आपको बताता हूँ। दूसरा गियर लगाकर आपकी क्लच को दबाए रखिए। जब भी गाड़ी को थोड़ी सी आगे सरकती है, चलती है, तो उसको क्लच को छोड़कर और तुरंत अपनी चाबी को घुमा दीजिए। उससे क्या होता है कि एकदम से जो इंजन है वो चालू हो जाता है, थोड़ा सा उसमें करंट बनता है। बैटरी में भी जो हमारी चाबी हो जहाँ पे लगाते हैं उससे हम आपको साधारण भाषा में बताता हूँ क्योंकि एक सिंपल भाषा बहुत अच्छे तरीके से समझ में आती है। तो चाबी को जैसे ही हम घुमाते हैं तो एकदम से जब हम चाबी को घुमाते हैं तो उस समय बहुत ज्यादा करंट वो मांगती है, तो एकदम से हमारी गाड़ी जो है चालू होने की संभावना हो जाती है और चालू हो भी जाती है। नंबर 2 पे बात करेंगे कि हमने रात टू रात पंखा चलाया है या फिर कोई गाड़ी की लाइट हमने चालू छोड़ दी और गाड़ी बिल्कुल डेड है, स्टार्ट होने का नाम नहीं ले रही और ना ही खूब धक्का हमने लगवा लिया, बहुत से जतन कर लिए लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। तो यहाँ पे आपको एक ही काम करना है कि किसी मैकेनिक को लाइए, या तो दूसरी बैटरी को लाइए या फिर किसी गाड़ी से मदद ले लीजिए और उस गाड़ी की बैटरी को जब इस्तेमाल कीजिए जब वो गाड़ी थोड़ी सी चली हुई हो, या फिर उसको चला लीजिए 10-1 मिनट रेस पर पैर रख दीजिए, जिससे कि वो गाड़ी फुल प्रेशर में आ जाए और गाड़ी की जो एनर्जी है वो फुल वापस में आ जाए, बैटरी फुल स्टार्ट उसकी जो है करंट में हो, क्योंकि अगर दूसरी गाड़ी में करंट पहुंचाना है तो खुद भी करंट में होना चाहिए गाड़ी को। तो दूसरी गाड़ी को लाइए या फिर दूसरा मैकेनिक को जो बुला लीजिए, एक बैटरी लेकर वो आएगा। और फिर एक बम्पर लीड आपके पास होना चाहिए, उसके दोनों साइड जो है क्लिप होते हैं बम्पर लीड। बम्पर लीड से क्या होता है कि आपकी जो बैटरी ऑल्टरनेटर होते हैं उसमें उस क्लिप को लगाया जाता है, दूसरी बैटरी से कनेक्ट किया जाता है, तब उस बैटरी को जो है चार्ज दिया जाता है और तब आपकी गाड़ी जो है स्टार्ट होती है। बस ये दो फॉर्मूले होते हैं जब आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, बैटरी डेड हो जाती है। ये छोटी छोटी चीजें होती है लेकिन बहुत ही मुसीबत खड़ी कर देती है जब हमारे सामने ये स्टार्ट नहीं हो पाती है। तो एक बात और आपको कहना चाहता हूँ कि कभी भी आपकी गाड़ी के पूरी पूरी रात पंखा, पूरी पूरी रात लाइट कोई भी यूज ना करे, जिससे कि ज्यादा बैटरी हमारी खर्च हो, क्योंकि बाद में बैटरी डेड हो जाएगी तो दिक्कत आ जाती है। हाँ, आप पंखा यूज करते हो तो एक बार उसको बीच बीच में स्टार्ट करके देख ले, जिससे कि आपकी बैटरी भी चार्ज रहेगी और आपका पंखा और लाइट भी जलती रहेगी। तो आज की ये वीडियो थोड़ी इसी नॉलेज पे थी। वीडियो पसंद आई है तो भाई लोगों वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को जरूर दबाएं। तो चलो दोस्तों, आज के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।